तो फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं कि आखिर ये जो फ़ैन है तो इसको अगर हम अपने स्टेबलाइज़र के अंदर लगाते हैं तो इसका सही तरीका क्या है कि कहाँ पर इसको हम लगाएँ जिससे कि हमारा स्टेबलाइज़र अच्छा चले, स्टेबलाइज़र में कोई कमी ना आए, ट्रांसफार्मर हमारा गर्म ना हो, सर्किट हमारा ख़राब ना हो। दूसरी चीज़ क्या आ जाती है दोस्तों कि हम अपने स्टेबलाइज़र में जो फ़ैन लगाएँगे वो एसी में लगाएँ या फिर डीसी में लगाएँ दोस्तों। तीसरी चीज़ दोस्तों ये आ जाती है कि आखिर इसको हम क्यों लगाएँ। तो सारी की सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे, बस वीडियो को आप कंप्लीट ही बात करना दोस्तों। तो दोस्तों फिर वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो मैं हूँ आपका अपना भाई तौसीफ और मैं ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
It's all about.
हैं। अब दोस्तों यहाँ पर बात यह आ जाती है कि आखिर इसको हम क्यों लगाएँ। सबसे पहली चीज़ आती है तो क्यों लगाएँ। तो दोस्तों क्यों का एक ऐसा सवाल होता है कि ये हम कैसे करके क्यों लगाएँ। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ को मैं क्लियर करूँ पहले कि इसको लगाना क्यों ज़रूरी है। तो दोस्तों लगाना ये इसलिए ज़रूरी है कि हमारा स्टेबलाइज़र जो है वो मतलब कि जो ट्रांसफार्मर है दोस्तों वो हमारा गर्म कम होगा। मतलब कि अगर बहुत ज़्यादा अगर गर्म हो रहा है तो वो गर्म कम होगा दोस्तों। दूसरी चीज़ यह आ जाती है कि हमारा जो माइक्रो कंट्रोलर जो सर्किट लगा है तो दोस्तों वहाँ पर हीटिंग की थोड़ी कमी आ जाएगी। मतलब कि वहाँ पर जो ना कार्ड भी हमारा हीट ज़्यादा नहीं होगा। मतलब कि कार्ड अगर हमारा मतलब कि नॉर्मली में रहेगा तो कार्ड भी हमारा अच्छा चलेगा दोस्तों। मतलब कि ये जो फ़ैन जो होता है दोस्तों, ये हमारे स्टेबलाइजर में इस तरीके से वर्क करता है कि हमारे ट्रांसफार्मर को और कार्ड को सेफली बचा कर रखता है। मतलब कि ये इसको ठंडा से ठंडा करने की कोशिश करता है दोस्तों, ठीक है। मतलब कि ये कूलिंग पैदा करता है ये हमारे स्टेबलाइजर के अंदर, ठीक है। मतलब कि हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर कूलिंग पैदा करता है और हमारा सर्किट। अब दोस्तों मतलब कि ये नहीं है कि इस फ़ैन को लगाने से तो एसी एकदम चल जाएगा, तो एसी तो नहीं चलने वाला दोस्तों, पर मतलब कि ये हो जाएगा कि हाँ हमने सेफ्टी के लिए लगा रखा है तो हमारा सेफली हमारा ट्रांसफार्मर भी रहेगा और सेफली हमारा माइक्रो कंट्रोलर भी रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो ये तो था इसका वर्क, मतलब कि ये इसका काम क्या होता है दोस्तों, ठीक है। अब बात यहाँ पर यह आ जाती है दोस्तों कि इसको हम कहाँ पर इस तरीके से लगाएं कि जो हमारा ट्रांसफार्मर जल्दी गर्म भी ना हो दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इसको लगाना तो बहुत ज़रूरी रहता है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों कि हम बैक साइड की तरफ लगा देंगे, जिधर की हमारे एच होती है दोस्तों वहाँ पर एक जाली होती है कटआउट में, ठीक है। तो वहाँ पर आपको कटआउट का ऑप्शन भी मिल जाएगा, कटआउट वाला, तो वहीं पर ही इसको हम फिट कर देंगे आसानी से। अब बात आ जाती है दोस्तों कि यहाँ पर कि हम इसको एसी वोल्टेज में लें या फिर डीसी वोल्टेज में यूज करें। तो दोस्तों वैसे तो दोनों ही बेस्ट रहते हैं, चाहे तो आप 220 वोल्ट एसी पर भी आप इसको चला सकते हैं और चाहे तो आप 12 वोल्ट की डीसी पर भी लगा सकते हैं। मतलब कि दो तरीके से आते हैं, चाहे तो आप डीसी वाला लगा दीजिए, चाहे तो आप एसी वाला लगा दीजिए, ठीक है। मतलब कि दोनों ही बढ़िया रहते हैं दोस्तों। अब दोस्तों बात यहाँ पर यह आ जाती है कि डीसी वाला अगर लगा देते हैं तो वो हमारा ज़्यादा सेफली रहता है, और जो कि हम एसी वाला लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा सेफली नहीं रहता। तो दोस्तों ये बिल्कुल भी कन्फ्यूज़न आपका बहुत मतलब कि ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों तो आप दोनों लगाएँगे तो दोनों ही बेस्ट चलेंगे। मतलब कि एसी वाला भी अच्छा चलेगा और डीसी वाला भी अच्छा चलेगा दोस्तों। अब बात दोस्तों यहाँ पर यह आ जाती है कि हम इसको कितने किलोवाट के स्टेबलाइजर में इसको फ़ैन को लगाएँ, मतलब कि पाँच के में लगाएँ, दस के में लगाएँ या फिर पंद्रह के में। तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, आप आपकी मर्जी है, चाहे तो आप एक के में इसको यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो दो के में यूज़ कर सकते हैं, चाहे चाहे तो आप तीन के में भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो चार के में भी यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो पाँच के में भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे कि नॉर्मली में अगर हम देखें तो तीन और पाँच और सात में ये फ़ैन ज़्यादा लगते हैं, मतलब कि बड़े से बड़े स्टेबलाइजर में फ़ैन लगाए जाते हैं। तो दोस्तों ये थी इसकी प्रक्रिया पूरी कि इसको आखिर हम क्यों लगाएं और कहाँ पर लगाना चाहिए और इसको हम किस तरीके से यूज़ करें, मतलब कि एसी में लगाएं या फिर डीसी में लगाएं। तो सारी की सारी जानकारी इस वीडियो के अंदर कंप्लीट हो भी चुकी है और दोस्तों आपको इसमें पता भी चल गया होगा दोस्तों। तो दोस्तों फिर फिर मिलते हैं दोस्तों फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ख्याल रखिएगा।